तो बच्चों आपको सरल रेखा के विभिन्न रूप आपने आ, समझ लिया और अब मान लीजिए दो रेखाएँ हैं जिनके समीकरण जैसा आप चित्र में देख रहे हैं y बराबर m one x plus c one और दूसरी रेखा जिसका समीकरण y बराबर m two x plus c two है तो उनके मध्य का कोण थीटा यदि है तो टेन थीटा बराबर मॉड हमेशा धनात्मक लेंगे m one minus m two upon one plus m one m two. ये उसका सूत्र है दो रेखाओं के बीच के कोण निकालने का। तो दो रेखाएँ यदि परस्पर लंबवत हैं, they are perpendicular to each other, दो लाइन परपेंडिकुलर है, लंबवत है, तो उनकी प्रवणताओं m1 और m2 का गुणनफल माइनस वन होगा। और बी पार्ट में आप देख रहे हैं कि यदि दो रेखाएँ समानांतर हैं तो निश्चित रूप से उनकी प्रवणताएँ m1 बराबर m2 होंगी। दूसरा, सरल रेखा का प्राचलिक समीकरण parametric equation of the straight line चित्र में आप देख रहे हैं कि एक रेखा है, वो बिंदु, निश्चित बिंदु ए से गुजर रहे हैं जिसके निर्देशांक एक्स डैश वाई डैश है। तो एक सरल रेखा एल बिंदु A x dash y dash से गुजरती है और एक्स अक्ष से वो धनात्मक दिशा में थीटा कोण बनाती है, तो उसका जो प्राचलिक समीकरण है, पैरामेट्रिक इक्वेशन है, वो आ, आप देख रहे हैं x minus x dash upon cos theta is equal to y minus y dash upon sine theta is equal to r. यहाँ आर जो है, ध्यान दीजिए कि P एक चर बिंदु है, A निश्चित बिंदु है जो रेखा पर है, और ए पी की किसी समय ताक्षणिक स्थिति में वो दूरी r है, तो ए पी बराबर r है। ये r बदलता हुआ है, यानी P चर बिंदु है, लेकिन किसी क्षण विशेष पर ए पी बराबर r निश्चित है। अब चित्र में आप देख रहे हैं कि एक रेखा है, हम उन रेखाओं का समीकरण ज्ञात कर रहे हैं, करना चाहते हैं जो बिंदु x dash y dash A से गुजरती है। आप चित्र में देख रहे हैं वो रेखा है एल वन एल टू, और एक दी गई रेखा है y बराबर एम एक्स प्लस सी। आप चित्र में देखिए दी गई रेखा y is equal to m x plus c है, और A से जिसके निर्देशांक x डैश वाई डैश है उससे गुजरने वाली दोनों रेखाएँ एल वन एल टू y बराबर एम एक्स प्लस सी से अल्फा कोण बना रही है, आप चित्र में देख रहे हैं। तो एक दिए गए बिंदु ए एक्स डैश वाई डैश से होकर जाने वाली और दी गई रेखा y is equal to m x plus c के साथ अल्फा कोण बनाने वाली रेखाएँ दो हैं एल वन एल टू उनके समीकरण इस प्रकार से होंगे। Y minus y dash is equal to m m दी गई रेखा की प्रवणता है, minus tan alpha upon one plus m into tan alpha x minus x dash. L one का जो समीकरण है, और फिर आप देख रहे हैं कि एल टू का जो समीकरण है वो y minus Y dash, क्योंकि वो वह भी एक्स डैश वाई डैश से गुजरती है, इसलिए y minus y dash is equal to m दी गई रेखा की प्रवणता है, प्लस टेन अल्फा दी गई रेखा से वह अल्फा कोण बनाती है, one minus m into tan alpha, और ब्रैकेट में एक्स माइनस एक्स डैश, ये एल टू का समीकरण है, जहाँ m बराबर टेन थीटा है, दी गई रेखा की प्रवणता है। दो दी गई प्रतिच्छेदी रेखाएँ a one x plus b one y plus c one is equal to zero और a two x plus b two y plus c two is equal to zero के बीच के समद्विभाजक का समीकरण हमें ज्ञात करना है। तो दो प्रतिच्छेदी रेखाएँ का समद्विभाजक होगा भाई, समानांतर रेखाओं का समान समद्विभाजक नहीं होगा। तो पहली रेखा है ए वन एक्स, आप देख रहे हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो रेखा एक और दो के न्यून कोण अल्फा आप चित्र में देख रहे हैं अल्फा, और अधिक कोण बीटा के समद्विभाजक एल वन एल टू का समीकरण आप देख रहे हैं a one x plus b one y plus c one upon root over a one square plus b one square is equal to plus minus a two x plus b two y plus c two upon root over a two square plus b two square. X का सामने का गुणांक ए टू है, वाई के सामने का गुणांक आप देख रहे हैं बी टू है, उनके वर्गों का योग करके उसका वर्गमूल लेंगे और उससे भाग देंगे। यहाँ चित्र में आप ध्यान से देखिए कि जो अल्फा न्यून कोण है उसको समद्विभाजित करने वाली रेखा L1 चित्र में देख रहे हैं और निश्चित रूप से दो प्रतिच्छेदी रेखा वन और टू के बीच अधिक कोण भी बनेगा, वो बीटा है, और बीटा को दो भागों में बराबर भागों में बांटती हुई रेखा L2 आप चित्र में देख रहे हैं, वह भी उसका समद्विभाजक होगा। इस प्रकार से दोनों समद्विभाजक L1 और L2 के समीकरण आपको एक साथ दिखाए गए हैं। लेकिन और खास बात ध्यान रखेंगे कि ये जो दोनों समद्विभाजक हैं, रेखा एक और दो दी गई रेखाओं के, ये भाजक L one L two एक दूसरे पर लंबवत होते हैं। आ, अब यहाँ पर और आप आगे देख रहे हैं कि आ, जो चित्र आपने देख रहे हैं कि एक्स डैश वाई डैश से आ, होकर गुजरने वाली रेखा एल का समीकरण आपको मालूम है y minus y dash is equal to m x minus x dash. Tan theta उसकी प्रवणता है तो m बराबर टेन थीटा है, तो टेन थीटा को sine theta upon cos theta लिख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि y minus y dash upon sine theta, x minus x dash upon cos theta. तो y एक बिंदु से गुजरने वाली रेखा से भी हम रेखा का प्राचलिक समीकरण प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ ये दिखाने का प्रयास किया गया है रिमार्क में, और रिमार्क टू में हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण आपको मालूम है y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one और ब्रैकेट में x minus x one समीकरण नंबर एक है। और टेन थीटा का मान आप चित्र में देख रहे हैं कि आ, रेखा एल एक्स अक्ष से धनात्मक दिशा में थीटा कोण बनाता है, इसलिए संगत कोण एम ए बी भी थीटा होगा। और जो पार्ट आर एस आप देख रहे हैं वो x two minus x one है और बी एम का मान y two minus y one है। तो टेन थीटा का मान जो रेखा की ढाल है, प्रवणता है, वो B M upon A M है। आप देख रहे हैं B M upon R S, क्योंकि ए एम जो है आर एस के बराबर होगा, तो टेन थीटा का मान y two minus y one upon x two minus x one है। टेन थीटा का मान हम उसमें रखते हैं प्रवणता के रूप में, तो यहाँ पर यह दिखाने का प्रयास किया गया है कि दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण आखिरी में आप देखिए, x minus x one upon x two minus x one बराबर y minus Y one बटे y two minus y one. बारहवीं क्लास में ये बहुत आपको काम आएगा कि तीन बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण इसी रूप में होता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको चित्र में दिखाया गया है, जिनके शीर्ष x one y one x two y two x three y three है और छायांकित भाग दिखाया गया है, त्रिभुज का क्षेत्रफल दिखाया गया है। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल का सूत्र एक बटे दो x one y two minus y three plus x two bracket में y three minus y one, आप देखिए ध्यान से, plus x three y one minus y two.
इस सूत्र को लिखने में साइन की बहुत गलती करते हैं, उसके लिए चित्र में आप देखिए ध्यान से। चक्रीय क्रम में यानी घड़ी की दिशा में y1, y2, y3 दिखाया गया है और उनके बीच में x1, x2, x3 भी मैंने दिखाने की कोशिश की है। तो अब देखिए x1 के साथ y2 माइनस वाई थ्री है, तो आप चित्र में देख रहे हैं कि x1 के साथ उसी घड़ी के दिशा में आप चलेंगे तो y2 माइनस वाई थ्री होगा, प्लस x2 के साथ गुणा में y3 माइनस वाई वन है, देखिए घड़ी की दिशा में, और x3 इंटू आप देख रहे हैं घड़ी की दिशा में y1 माइनस वाई टू। तो ये आपको हेल्प करेगा इस सूत्र को याद करने में।